हेलो LIBRA LIBRA यानी तुला राशि। नमस्ते, मैं सुरेश गौड़ स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने ट्रिपल SSS HINDI TAROT पर। तो आज हम हेल्थ, वेल्थ, करियर, रिलेशन के लिए ये ओवरऑल रीडिंग करेंगे और फिर इसमें हम देखेंगे कि यूनिवर्स क्या गाइड कर रहे हैं। और ये एक 21 अक्टूबर से 28 अक्टूबर तक सप्ताह, सॉरी 21 नवंबर से 28 नवंबर तक साप्ताहिक रीडिंग होगी। और ये एक जनरल रीडिंग है, आप जानते हैं कि सब पर रेजोनेट नहीं करती, लेकिन जिस पर जितनी रेजोनेट होती है प्लीज़ एक्सेप्ट कीजिए, बाकी अपने फ्रेंड्स के लिए, दोस्तों के लिए पास कीजिए। तो यूनिवर्स गाइड मी प्लीज़, इन दिनों LIBRA यानी तुला राशि की एनर्जीज कैसी रहने वाली है या इनके दिन कैसे रहने वाले हैं। आपका health, wealth, students, job, business और सिंगल्स, रिलेशनशिप एंड लास्ट हमारा कार्ड आता है गाइडेंस के लिए। सेवन ऑफ वॉन्ड्स, ये आपका सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड आया है आपके हेल्थ, हेल्थ को लेकर। तो लग रहा है कि क-, क-, जो लोग बीमार थे वो काफ़ी, काफ़ी दिनों से अपने शरीर पर मेहनत कर रहे हैं, अपने स्वास्थ्य को ठीक करने के लिए मेहनत करते जा रहे हैं, लेकिन उन, उनके अकॉर्डिंग उसका रिजल्ट नहीं मिल रहा है, स्वास्थ्य ठीक नहीं हो रहा है। तो आ-, अगर आप लगातार मेहनत करते रहे, एफर्ट लगाते रहे, कोशिश करते रहे, डॉक्टर्स के पास जाते रहे, तो धीरे-धीरे करके एनर्जी आपके फेवर में आती दिखाई दे रही है। धीरे-धीरे करके आप इम्प्रूव करना शुरू कर, कर देंगे। और ये तो आपको कहीं ना कहीं लग रहा है कि जो सैक्रल चक्रा से रिलेटेड, यानी क-, कुछ लोगों, लेडीज़ में जैसे पीरियड्स की प्रॉब्लम भी हो सकती है, उनको समय पर पीरियड्स ना आना, बच्चे कंसीव ना करना, इस तरह की भी प्रॉब्लम हो सकती है। और डाइजेशन के इश्यूज भी हो सकते हैं, खाने पीने से पेट से रिलेटेड भी दिक्कतें उनको हो सकती हैं। और जैसे कोल्ड की प्रॉब्लम, आँखों से पानी बहना, नाक से पानी बहना, इस तरह के भी दिक्कतें शायद उनके सामने आ रही हैं। लेकिन अगर मेहनत करते रहे, एफर्ट लगाते रहे, कोशिश करेंगे तो धीरे-धीरे करके आप अपनी बीमारी से निजात पा सकते हैं, ठीक हो सकते हैं। एस ऑफ कप्स, तो ये ये वेल्थ के लिए आया है, कॉन्ग्रेचुलेशंस। हो सकता है कि पास्ट में आपने काफ़ी परेशानियों को, काफ़ी दिक्कतों का सामना किया है, लेकिन अभी एनर्जी आपके फेवर में है, कुछ ना कुछ गुड न्यूज़ आपको मिल मिल सकती है, को, कोई ना कोई अपॉर्चुनिटी आपको मिल सकती है। आप वेल्थ वाइज काफ़ी मजबूत, काफ़ी स्टेबल होते नज़र आ रहे हैं। आप अगर फाइनेंस में हैं या जॉब कर रहे हैं या तो बिजनेस में हैं या नया कुछ करना चाह रहे हैं तो आप उसकी में एक बिगिनिंग कर सकते हैं, एक शुरुआत कर सकते हैं और फ्यूचर में जाकर ये आपको काफ़ी अच्छे रिटर्न्स देने वाली है, काफ़ी सक्सेस आपका लाइफ होने वाली है, अच्छी तरह से आप सेटल्ड इसमें होने वाले हैं। और ऑलरेडी अगर आप बिजनेस में हैं या जॉब में हैं या फाइनेंस में हैं तो हो सकता है कि पास्ट में आपको इसके रिटर्न्स अच्छे ना मिले हों, आपको कुछ लॉसेज हुए हों, कुछ घाटा हुआ हो, लेकिन अगर आप इसको दोबारा से शुरू करते हैं, नई बिगनिंग के साथ शुरू करते हैं, एक नए जोश के साथ, नई हिम्मत के साथ शुरू करते हैं, तो धीरे धीरे करके आपकी एनर्जी आपके फेवर में दिखाई दे रही है, तो आप काफ़ी इसमें ग्रोथ करेंगे, सक्सेस होंगे और कामयाब भी हो सकते हैं। आपको इसके रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे मिलने वाले हैं। तो ये एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। तो ये स्टूडेंट्स के लिए आया है। स्टूडेंट्स अगर आप कहीं फॉरेन में जाना चाह रहे थे या वहाँ अपनी पढ़ाई करना चाह रहे थे या पढ़ाई को लेकर, उसको करियर को लेकर आगे इसमें कुछ ना कुछ फॉर्म्स वगैरह सबमिट करना चाह रहे थे या फॉरेन से कुछ ना कुछ सलाह मशवरा करना चाह रहे थे, उनकी हेल्प लेना चाह रहे थे या या फिर हो सकता है पासपोर्ट वीज़ा बनवाना चाह रहे थे, तो हो सकता है कि पास्ट में आपको काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ा हो, दिक्कतों का सामना करना पड़ा हो, लेकिन एनर्जी अभी आपके फेवर में दिख रही है। अगर आप मेहनत करते हैं, एफर्ट लगाते हैं, समय रहते कोशिश करते हैं, तो धीरे धीरे करके आप काफ़ी अपनी ऊंचाइयों पर जा सकते हैं, अच्छी पोजीशन हासिल कर सकते हैं। धीरे धीरे करके आप नेम और फेम भी इसमें पा सकते हैं। काफ़ी अच्छी ग्रोथ इसमें दिखाई दे रही है, काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ इसमें दिखाई दे रही है। तो ये जॉब के लिए है, कॉन्ग्रेचुलेशंस। कहीं ना कहीं LIBRA लग रहा है कि आपको कुछ ना कुछ या तो अच्छा सेलिब्रेशन के आप मूड में दिख रहे हैं, या तो आपको जॉब मिल चुकी है, या तो बहुत जल्दी आपको जो जॉब मिलने वाली है। एक कुछ ना कुछ सफलता आपके ज़रूर हाथ लगने वाली है। अगर आपने ट्राई किया है, मेहनत की है, कोशिश की है, रिजल्ट की वेट कर रहे हैं, तो वो आपके फेवर में आ सकती है और आप परिवार के साथ, फैमिली के साथ बहुत जल्दी सेलिब्रेशन करते नज़र आएंगे, या तो आपको इसका तुरंत रिजल्ट मिल चुका है, एनर्जीज आपके फेवर में दिखाई दे रही है। तो जिन लोगों का अभी रिजल्ट वेट कर रहे हैं तो उनको काफ़ी लोगों को इसका अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है, क्योंकि ये सब पर रेजोनेट नहीं होता, एनर्जी चेंज होती रहती हैं, लेकिन जिस पर जितना रेजोनेट होता है उनके हिसाब से इसमें काफ़ी अच्छी ग्रोथ दिखाई दे रही है, सक्सेस दिखाई दे रही है, कामयाबी दिखाई दे रही है, सेलिब्रेशन दिखाई दे रहा है। तो आप जॉब को लेकर या तो जो ऑलरेडी जॉब कर रहे थे वो उनको अच्छी पद उन्नति मिल सकती है, अच्छा रैंक हासिल हो सकता है, या तो नई जॉब आपको मिल सकती है। आप बहुत जल्दी इसको सेलिब्रेशन करने वाले हैं। The tower, ये बिजनेस के लिए आया है, ये सडन चेंज का कार्ड है। अगर आपका बिजनेस डूब गया था, काफ़ी परेशान थे, काफ़ी हताश थे, काफ़ी निराश थे, तो हो सकता है कि इसमें एक नया बदलाव आए, नया चेंज आए, आप का दोबारा से ये बिजनेस शुरू हो जाए। आप जो खो चुके हैं, जो आपके पास कुछ बचा ही नहीं है, तो उसको रीगेन कर सकते हैं, दोबारा से धीरे धीरे करके हासिल कर सकते हैं। और कुछ लोगों का हो सकता है कि आपको काफ़ी सतर्क रहने की ज़रूरत है, समय रहते इस पर ध्यान देने की ज़रूरत है। हो सकता है कि जो लोग बिजनेस नया चाह रहे हैं या जो बिजनेस कर रहे थे आगे उस पर पैसा लगाना चाह रहे हैं, तो अभी के लिए आपको रुकने की ज़रूरत है। नया पैसा मत लगाइए, नया बिजनेस शुरू मत कीजिए। हो सकता है कि आपको अचानक से कोई इसमें घाटा हो जाए, नुकसान हो जाए, तो उससे बचने के लिए अभी आपको पैसा लगाने की ज़रूरत नहीं है। आपको सलाह दी जा रही है कि अभी के लिए बिजनेस को शुरू मत कीजिए, इस पर पैसा मत लगाइए। ये सिंगल्स के लिए आया है, कॉन्ग्रेचुलेशंस। अगर आप सिंगल हैं, किसी से प्यार करते हैं, किसी से मोहब्बत करते हैं, तो हो सकता है कि कहीं ना कहीं आपको लग रहा है कि आगे जाकर ये शादी के बंधन में भी बन सकता है, या आप उनसे शादी भी कर सकते हैं। और ये आपके लिए काफ़ी अच्छा रिश्ता है, काफ़ी मजबूत रहने वाला है, नेम और फेम मिलने वाला है। जो रिश्ता आपको मिलने वाला है लोग उसकी तारीफ़ करेंगे, काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिलेंगी, काफ़ी इसमें विक्ट्री आपको मिल सकती है, सक्सेस मिल सकती है। ये रिश्ता आगे जाकर नेम और फेम आपको दिलाने वाला हो सकता है। और कहीं ना कहीं आपको लग रहा है कि जो आपके पार्टनर हैं वो भी आपको काफ़ी प्यार करते हैं, काफ़ी मोहब्बत करते हैं, उनकी वजह से आपको सक्सेस मिल सकती है। तो ये रिलेशन आपके लिए या सिंगल्स हैं, अगर आप रिलेशन में जाना चाहते हैं तो ये आपको अच्छा रिटर्न्स दे सकता है।
किंग ऑफ वॉन्ड्स। तो अगर आप रिलेशन में हैं और शादी के बंधन में जाना चाह रहे हैं तो थोड़ा सा आपको पहले सोचने विचारने की ज़रूरत है। जो आपको सब कुछ अच्छा लग रहा है, जो आपको सही दिख रहा है, आप सिर्फ और सिर्फ उसको देख रहे हैं, लेकिन उसके साथ जो इसमें कुछ ना कुछ जो छिपा है, जिसको आप देख नहीं पा रहे हैं, जो आपसे छुपाया जा रहा है, जो लॉसेज हैं, जो घाटा है, वो आप शायद इसमें नहीं देख पा रहे हैं। तो अगर आप इसको शादी के बंधन में बांधना चाहते हैं तो आपको उसके साथ साथ पहले इसके रिश्ते के बारे में जांच पड़ताल करने की ज़रूरत है। इसमें जो खामियां हैं, जो परेशानियां हैं, दुख तकलीफ़ें हैं, उनको भी जानने पहचानने की ज़रूरत है। कई बार जो सामने दिखता है वो नहीं होता है, जो लालच, जो दिखावा आपको दिखाया जाता है वो रियल नहीं होता। तो आपको जो दिखाया जा रहा है उससे बाहर निकलकर आपको अपने दिमाग से सोचने समझने की इसमें ज़रूरत है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आगे जाकर ये रिश्ता आपके लिए काफ़ी अच्छा साबित हो सकता है। सिर्फ और सिर्फ उस बुराइयों के साथ, अच्छाइयों के साथ बुराइयों को भी देखने की ज़रूरत है, या जो इसके बेनिफिट्स के साथ जो लॉसेज हैं उनको भी सोचने समझने की ज़रूरत है। सेवन ऑफ पेंटिकल्स। तो यूनिवर्स गाइड कर रहे हैं कि आप लग रहा है कि जो आपके पास है आप उसको नहीं समझ पा रहे हैं, आप थोड़ा सा लालच में हैं, जो दूसरों के पास है आप उस पर ध्यान लगाए हुए हैं, आपको हर वक्त लगता है कि ये मुझे होना चाहिए, लेकिन समय से पहले कोई रिजल्ट नहीं मिलने वाला है। आप मेहनत कीजिए, एफर्ट लगाइए, कोशिश कीजिए, समय आने पर आपको उसके रिजल्ट्स मिलेंगे। जैसा आप काम करेंगे, जैसा आप मेहनत करेंगे, उसके अकॉर्डिंग आपको फल मिलने वाला है। मेहनत करते रहिए, एफर्ट लगाते रहिए, तो बाकी यूनिवर्स के भरोसे, भगवान के भरोसे छोड़ दीजिए, आपको अपना मेहनत के बलबूते इसका रिजल्ट मिलने वाला है। अगर आप पॉजिटिव करते हैं तो पॉजिटिव रिजल्ट मिलेगा, अगर आप नेगेटिव वे में करते हैं तो इसका रिजल्ट आपको नेगेटिव ही मिलने वाला है। तो आप काम करते चलिए, मेहनत कीजिए, एफर्ट लगाइए, ऑनेस्टी के साथ कीजिए, आपको रिजल्ट अपने आप ही मिल जाएगा। समय आने पर रिजल्ट आपको ज़रूर मिलेगा। बस आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियोस थोड़ी सी भी पसंद आती हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि मुझे इससे मोटिवेशन मिलता है, हेल्प मिलती है। तो आज के लिए नमस्ते, thank you so much.